जहाँ तक बाज़ार की और आईआरसीटीसी की बात है ना सर तो आ, मैं दूसरे की क्या कहूँ मैं खुद नौ सौ रुपये से इसे लगातार रिकमेंड कर रहा हाँ नौ सौ रुपये के भाव से रिकमेंड करता आ रहा हूँ और लगातार आपके साथ भी मैंने वो जेम्स बॉन्ड वाले शो में भी किया था और उसके पहले भी कई बार आईआरसीटीसी रिकमेंड किया है।
एग्जाम्पल के तौर पे लिया था। हाँ। हाँ।
और मैं अभी भी समझता हूँ कि इसमें बहुत पोटेंशियल है। भाव का ऐसा है कि लास्ट 15-20 दिन में जिस तरीके की ये गोली की स्पीड से चलाना, उस वजह से करेक्शन है। जो वीक हैंड्स है वो निकल रहे हैं, कह सकता हूँ। या एफएनओ की जो पोजीशन है, कल मार्केट वाइड लिमिट 90 परसेंट के ऊपर जाने की ऑलमोस्ट कगार पे पहुँचने के कारण से वहाँ पे बुल लिक्विडेशन हुआ। ऐसे कई सारे फैक्टर्स हैं जिस कारण से भाव में करेक्शन देखा गया। बट अगर लंबी अवधि की बात की जाए, लंबी अवधि से मेरा कहने का मतलब है कम से कम कोई का साल डेढ़ साल का नज़रिया हो तो मैं समझता हूँ कि अगर यहाँ से और थोड़ा करेक्शन आता है ना तो बिल्कुल लेना चाहिए। बट मैं ये भी कहना चाहूँगा कि इतना वॉलेटाइल स्टॉक है 10-15 परसेंट कभी भी ऊपर कभी भी नीचे मार रहा है तो आप उतनी ही क्वांटिटी लें जिसको आप शांति से लेकर के साल डेढ़ साल तक होल्ड कर सकें तभी इसमें लें या फिर थोड़ा सेटल होने दें।
हाँ। हाँ।
बट फंडामेंटली अभी कोई बदलाव नहीं हुए हैं, अभी भी अपनी स्ट्रांग लेवल पे है।
हाँ नहीं आईआरसीटीसी तो मैं एक्चुअल में बाजार में जो चल रहा था वो ग्रेविटी डिफाइंग स्टॉक्स में जो करेक्टिव मोड आ रहे थे, हम सब इस बाजार जिस वैल्यूएशंस पे था सब जानते थे बहुत स्ट्रेच्ड है, मोमेंटम फेवर में था, लिक्विडिटी थी तो सब चले चले जा रहा था। वो टाइट टर्न तो नहीं हुई, ये सवाल था मेरा, लेकिन मैं आपके पास उसके लिए आऊंगा, समय रहा तो मैं एक काम कर लूं, शो का बेसिक प्रमाइज लोगों की क्वेरी सॉल्व करना है, मैं उस पर पहले आ जाता हूं।